अठारा दिसम्बर साल दोहजर सूला यही वो दिन था जब लगभग 80 साल के एक आदमी का इलाज चल रहा था उस आदमी को दिमागी बिमारी थी जैसे आपने सुना होगा किसी को मिर्गी के दोरे आते हैं ठीक वही बिमारी कनाडा के भी उस मरीज को हो गई थी वहां के जो डॉक्टर थे वो उसके दिमाग के कुछ सैंपल को इगठा करना चाहते थे लेकिन इलाज करते वक्त एक ऐसे इगठना हुई जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया उस आदमी का इलाज चली रहा था कि डॉक्टर उसके दिमाग का इलाज करने के लिए उसके दिमाग के सेंपल को इकठा करी रहे थे कि तब ही उस मरीज की एक्सिडेंटल मौत हो जाती है उस वक्त तो उस मरीज के दिमाग में इलेक्टरिक सिगनल को कैच करने के लिए तमाम उपकरन लगेख हुए थे आदमी का इलाज तो नहीं हो पाया लेकिन डॉक्टर ने एक ऐसे गुत्ति को सुल जा लिया था जिसका जवाब दुनिया भर के लोग हजारों सालों से ढूंड रहे थे कि आखिर जब एक इनसान की मौत होती है तो उसके दिमाग में क्या चल रहा हुता है आखिर क्या होता है कि इनसान के दिमाग में जब उससे पता चलता है कि आने वाले कुछ मिनट के अंदर उसकी मौत हो जाएगी आखिर क्या होता है तो उस वक किसी इनसान के दिमाग के भीतर जब उससे पता चलता है कि यमराज उसकी जान लेने आ गए है ये एक ऐसा सवाल था जिसका जवाब दुनिया भर के लोग एक लंबे अरसे से ढूंड रहे थे लोग सवाल के जवाब को खुद ही imagine करके बताया करते थे लेकिन आज सवाल के जवाब को ढूंडने के लिए दुनिया में अब तक कोई experiment नहीं हुआ था लेकिन कैनेडा में हुए उस अक्सिडेंटल मौत ने इस सवाल के जवाब को सामने ला दिया और आज के वीडियो में हम आपको कैनेडा के उसी मरीज की कहानी बताने वाले हैं कि मरने से पहले ठीक 30 सेकंड उस आदमे के दिमाग में क्या चल रहा था दोस्तों अक्सर आपने लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि जब इंसान की मौत होती है तो उस से ठीक कुछ सेकंड पहले उसकी आखों के सामने पूरी जिंदगी की कहानी नाचने लगती है यानि जब किसी इंसान कोई पता चलता है कि आने वाले कुछ सेकंड या फिर कुछ मिनट में उसकी मौत हो जाएगी उस वक्त उस आदमी के आखों के सामने उसकी जिंदगी की पूरी कहानी मानो शॉट फिल्म के तरह चलने लगती है और कैनेडा के अस्पताल में जब उस आदमी की एक्सिडेंटल मौत हुई तब कही न कहीं लोगों के द्वारा कही जाने वाली ये बात सही साबित हो गई दरसल हम आपको जिस मरीज की कहानी बताने जा रहे हैं उसे कैनेडा के वैंकुवर्ड जेनरल हॉस्पिटल के इमेर्जिंसी रूम में एड्मिट किया गया था डॉक्टर सके अनुसार उस आदमी को अपिलेप्सिया नाम की बिमारी थी जिसे हम अपनी भाषा में मिर्गी भी बोलते हैं अब इस बिमारे से गृस्त इंसान के साथ क्या होता है वो आप अच्छी तरह से जानते हैं कैनेडा की डॉक्टर उस आदमी को दिमाग की जाँच करना चाहते थे कि आखिर उस आदमी को लगातार मिर्गी क्यों आ रही है दिमाग की जाँच करने के लिए डॉक्टर ने इलेक्ट्रो एंसेफेलोग्राफी की प्रक्रिया को इंजाम देना चाहा दोस्तों आपको बता इलेक्ट्रो एंसेफिलोग्राफिकों सामानेता ईईजी भी कहते हैं दोस्तों आपने अपने किताबों में ये भी पढ़ा होगा कि किसी भी इंसान का जो दिमाग होता है उसमें बहुती कम मात्रा में लेकिन इलेक्ट्रसिटी दौड रही होती है और अगर इलेक्ट्रिक सिगनल को कैच कर सकता है और उस मशीन का नाम है इलेक्ट्रो एंसेफिलोग्राफी आसान भाशा में कहें तो इसे दिमाग को पढ़ने वाली मशीन भी कह सकते हैं अब क्योंकि मेर्गी जैसी बीमारी सीधे किसी इंसान के दिमाग से कनेक्ट होती है एवजए कि कैनेड़ा क कि डॉक्टर्स ने उस बुज़र्ग मरीज के दिमाग से इलेक्ट्रिक सिगनल को क्लेक्ट करना चाहा ताकि वो जान सेके उनके दिमाग में क्या चल रहा है और उस मरीज के दिमाग में क्या परेशानी आ रही है जाच करने के लिए इलेक्ट्रो एंसेफिलोग्राफी के द कुछ सेकंड तक बहुत पहले दर्द से गुजरना पड़ता है क्योंकि उस मरीज की उमर बहुत जादा थी इसलिए हार्ट अटाइक कुछ जादा गंभीर था और मैस डेड़ मिनट के भीतर ही मरीज की मौत हो गई लेकिन इस दोरान मरने से पहले उस आदमी के 90 सेकंड की दिमागी अक्टिविटी रिकॉर्ड की गई और ये हमारे इतिहास का पहला ऐसा मौका था जबकि इस इंसान के मरने से पहले उसके दिमागी अक्टिविटी को रिकॉर्ड किया गया हो दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी इस दोरान डॉक्टर्स ने मशीन के अंदर उस आदमी के मरने से 60 सकंड पहले दिमागी अक्ट्विटी को रिकॉर्ड किया और उससे भी जदा हैरानी की बात तो ये थी कि जब उस इंसान की सांसे थम चुकी थी उसके बाद की भी 30 सेकंड के दिमागी अक्ट्विटी रिकॉर्ड की गई आदमी तो मर चुका था लेकिन उसका दिमाग अभी भी तेज़ी के साथ चल रहा था बाद में उस इंसान के जो दिमागी डेटा कलेक्ट हुए उससे शूद के लिए भीज दिया गया ब्रेन वेवस पर शूद करने वाले विज्यानिकों का कहना है कि मौत से पहले उस इंसान का जो भी डेटा कलेक्ट हुआ था वो ठीक वैसा ही है जैसे उसकी मेमरी फ्लेश बैक में चल रही हो जब कोई इंसान अपने परानी यादों से उकर गुजर रहा होता है उस वक्त तो उस इंसान के दिमाग में खास तरह की तरंग पैदा होती है हरतंगेस तरीके से उस बुड़े आदमी की जब मौत हुई उस आदमी के भी दिमाग में वही तरंग पैदा हो रही थी ऐसे में डॉक्टर्स ने ये साबिक तो कर दिया कि ये बात बिल्कुल सच है कि जब कोई इंसान की मौत होती है तो उसके दिमाग में उसके पूरी जिंदगी के गटनाएं गूमने लगती है लेकिन बहुत तरह डॉक्टर्स ऐसे भी थे जो इस बात का विरूद भी कर रहे थे उनका कहना था ये परिक्षन जिस मरीज के उपर किया गया वो पहले से दिमागी बिमारी से गिरसीत है यानि कि ये जाँच जिस आदमी के उपर हुई वो पहले से दिमागी तौर पर बिमार था और ऐसा संभव है हमें जो भी डेटा मिला है वो उसके दिमागी बिमारी होने की वज़े से हो यानि ऐसा संभव है कि अगर किसी स्वस्त आदमी का इस तरह का जांच किया जाए तो हमें कुछ अलग डेटा मिलेगा लेकिन अब समस्य यह थी कि इस तरह का जांच दोबारा संभव नहीं था अब आप अंदाजा लगा कर देखिया आखिर कौन सा आदमी होगा जो अपने आपके उपर यह टेस्ट करने देगा और अगर कोई आदमी ऐसा करने के अनमती भी देता है तो उससे पहले पता होगा कि उसके दिमाग का टेस्ट हो रहा ऐसे में उस आदमे के दिमाग अधिकतर वक्त सिर्फ इस टेस्ट के बारे में सोचने में निकल जाएगा ऐसी जाँच तभी संभव है जब फिर से इस तरह का एक्सिडेंटल केस हो जाए जब डॉक्टर किसी और चीज़ की जाँच कर रहे हो उसी वक्त गलती से उस इनसान की मौत हो जाए यही वज़ा है कि डॉक्टर्स में मतवेद होने की वज़े से इसे शोध में जो भी रिजल्ट आया उसे कभी पबलिश ही नहीं किया गया क्योंकि उनका माना था कि रिजल्ट पहले से बिमार आदमी के दिमाग का है वो तब तक इस बात को पुखता नहीं मानेगा जब तक किसी स्वस्त आदमी के उपर इस तरह का टेस्ट ना किया जाए क्योंकि जब किसे इंसान को दिमागी बिमारी होती है तो उसके दिमाग में मौझूद एलेक्टरिक सिगनल अस्त वियस्त हो जाते हैं इतना ही नहीं अगर किसे आदमी के माथे पर चोट लगती है तो उस वक्त भी उसके दिमाग का डेटा गडबड़ हो जाता है ऐसे में इस तरह के डेटा पर विश्वास कैसे करें रिसर्चर को ये ब्रेन स्कैन 2016 में मिल गया था लेकिन वो ऐसे दूसरे केस की ताक में बैठे रहे जिसमें इस तरह के नतीजे दोहराए जा सके लेकिन कई साल बीत जाने के बाद भी डॉक्टर्स को ऐसा मौका दोबारा नहीं मिला और आखिरकार 6 साल के इंतजार के बाद पिछले महीने इस डेटा को पब्लिकली पब्लिश कर दिया गया अगर इसे शोद के रिजल्ट को आम भाशा में समझें तो डॉक्टर भी यही कहना चाहते थे कि जब किसे इंसान की मौत होती है तो उस वक्त उसके दिमा हैं जिनका मानना है कि जब वो कुमा में थे तब उन्होंने मौत को बहुती पास से देखा था और अब जब कई घटना ऐसी हो चुकी है कि जब लोग मरते मरते जिन्दा बच गए इस शोद के रिजल्ट को पब्लिश करने से पहले दुनिया भर के डॉक्टर्स ने उन इंस कर रहा था जिसके एक चोर पर वहुती तीज रोशनी हो रही थी वहीं कुछ लोगों कर कहना था कि वे एक ऐसी जगह पर चले गए जहां का नजारा बड़ा खुबसूरत था यहीं वज़ाए कि आज भी बहुत सारे डॉक्टर उस शोद के रिजल्ट को सहीनी मानते डॉक् तो इंसान के दिमाग में क्या चलता होगा आप अपने राय कोमेंट में देना वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को आउन करना बिलकुल मत भूलना क्योंकि हमारी टीम हर रोज आपके लिए ऐसे इंफॉमेटिव वीडियो दुलाते रहती है